नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है, वेदों से ही हमें ऋषि मुनि और रामकृष्ण दयानंद आदि महान पुरुष मिले। आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान मनमोहन कुमार आर्य देहरादून से। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद। आइए विषय की ओर चलते हैं। मनुष्य का निर्माण माता पिता के पालन पोषण सहित उनके द्वारा दिए जाने वाले संस्कारों से होता है। माता पिता हमें जो संस्कार देते हैं, उन्हें वह विरासत में अपने माता पिता और आचार्यों से प्राप्त होते हैं। हमारी यह सृष्टि एक दशमलव नौ छः अरब वर्ष पुरानी है। इतने ही वर्ष पूर्व भारत व आर्यावर्त के वर्तमान स्थान तिब्बत में परमात्मा ने आमैथुनी सृष्टि उत्पन्न की थी। उस समय पृथ्वी पर कहीं कोई देश नहीं था, सारी पृथ्वी एक थी और एक ही देश था जिसे आर्यावर्त कह सकते हैं। तिब्बत भी आर्यावर्त का ही भाग था। बाद में जनसंख्या में वृद्धि हुई और भूमि के बंटवारे हुए और नाना प्रकार के नामों से देश बन गए। हम सब जानते हैं कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व पाकिस्तान वर्तमान का जो है और बांग्लादेश भारत के ही भाग हुआ करते थे। हमारे पूर्वजों के कुछ आलस्य प्रमाद के कारण वैदिक धर्म व संस्कृति का प्रचार न करने और इसे अंधविश्वासों व अविद्या से ग्रस्त करने के कारण वर्ण व्यवस्था एवं अन्य सामाजिक विकृतियों के कारण समाज में समानता न रहने से सब परिस्थितियाँ उत्पन्न हुई, जिसका परिणाम वेद, वैदिक धर्म के सत्य स्वरूप का लोप हो गया वैदिक धर्म के एवं अवैदिक मतों का प्रादुर्भाव हुआ। यदि महाभारत काल से पूर्व के वैदिक धर्म व संस्कृति जिसका पुनरुद्धार ऋषि दयानंद जी ने किया अस्तित्व में होते तो हमें व हमारे महान पूर्वजों को वर्तमान के दुर्दिन देखने को ना मिलते। हमारे पूर्वजों को, हमारे महान पूर्वजों ने जो कर्तव्य किए थे, जो काम किए थे, वो बचे रहते। महर्षि दयानंद ने इस पतन के कारणों का अपने विश्व प्रसिद्ध ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश में प्रकाश डाला है। वैदिक धर्म एवं संस्कृति चार वेदों, यजुर्वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद की देन है, जिसका प्रचार व प्रसार हमारे आदिकालीन व उसके बाद के ऋषियों ने समस्त संसार में किया था। सारे संसार के देशों को आर्यावर्त देश के हमारे पूर्वजों ने जा जाकर ही बसाया था। इसका प्रमाण व संकेत ऋषि दयानंद ने जी ने सन 1875 में पूना में दिए प्रवचनों में किया था। उनका दिया गया विचार ही तर्क और युक्तियों से सिद्ध होता है। विदेशियों ने अपने हिताहित के कारण कुछ सत्य बातों को स्वीकार न करके राजनीतिक व अन्य कारणों से अपने अनुकूल मान्यताओं को स्वीकार किया है, परंतु सत्य यही है कि आदि मानव सृष्टि इस संसार में एक ही स्थान में तिब्बत में हुई थी। यहाँ उत्पन्न ऋषि और अन्य लोग ही संसार के सभी लोगों के पूर्वज थे। उस समय संसार में कहीं कोई देश नहीं बना था, सब स्थान मानव से शून्य थे। समय के साथ तिब्बत से उतरकर आर्यों के पूर्वज वर्तमान की भारत भूमि पर आ गए और इसका नाम आर्यावर्त प्रसिद्ध हुआ।
इसके बाद यहाँ से लोग संसार के अन्य भागों पर जाते रहे, जहाँ की जलवायु और स्थान उन्हें अनुकूल पड़ता वहाँ बस जाते। इस प्रकार सारे संसार में मनुष्य फैले और नाना प्रकार के देश अस्तित्व में आए। प्रश्न यह है कि चार वेदों का ज्ञान कब और कैसे प्राप्त हुआ? वेदों की संहिताओं से किसी ऋषि का नाम ग्रंथकार के रूप में ज्ञात नहीं होता। ऋषि के सृष्टि के आरंभ में चार वेदों में उपलब्ध सभी विषयों का ज्ञान जो आज भी ज्ञान और विज्ञान के अनुरूप और अनुकूल है, उपलब्ध होना असंभव है। यह सृष्टि भी स्वयमेव उत्पन्न नहीं हो सकती। इस सृष्टि की उत्पत्ति एक ज्ञानवान, सर्वशक्तिमान, सर्वव्यापक सत्ता से ही संभव होना है और वह इस संसार में निराकार व अत्यंत सूक्ष्म रूप में विद्यमान भी है। उसी को ईश्वर कहते हैं। चारों वेद भी ईश्वर के इसी स्वरूप का प्रकाश करते हैं। ईश्वर चेतन सत्ता है। यह अनादि, अमर, अविनाशी और नित्य है। इसका ज्ञान भी स्वाभाविक और नित्य है, जो ना कम होता है न बढ़ता है। सृष्टि की उत्पत्ति व संचलन का ज्ञान परमात्मा को अनादिकाल से है, अनंत काल तक रहेगा। उसी अपने स्वाभाविक ज्ञान से परमात्मा अनादि व नित्य जड़ प्रकृति जो सत्व रजस तमस गुणों की साम्यावस्था है, उसमें अपनी इच्छण नामी प्रेरणा शक्ति से गति व हलचल का उत्पन्न करके एक वैज्ञानिक और तकनीकी ज्ञान संपन्न पुरुष की भांति इस सृष्टि का निर्माण करते हैं। उन्हीं के द्वारा सृष्टि की उत्पत्ति का काम पूरा होने पर वनस्पति जगत तथा आमैथुनी सृष्टि उत्पन्न कर युवावस्था में स्त्री और पुरुषों को उत्पन्न किया जाता है। मनुष्यों के युवावस्था मनुष्यों के युवावस्था में उत्पन्न होने के पर उन्हें ज्ञान की आवश्यकता होती है। यह ज्ञान केवल उन्हें और केवल ईश्वर से ही मिल सकता है। इसका कारण है कि ईश्वर ही एकमात्र ज्ञानवान सत्ता है। वह चेतन सत्ता है और निराकार होने के साथ सर्वव्यापक सर्वंतर्यामी भी है। अतः ईश्वर हमारी आत्माओं के भीतर विद्यमान होने के कारण से हमारे आदि पूर्वज ऋषियों की आत्माओं में प्रेरणा करके वेदों का ज्ञान देते हैं। आरंभ में उन्होंने यह ज्ञान हमारे चार ऋषियों अग्नि, वायु, आदित्य और अंगिरा को दिया था। इन चार ऋषियों ने उस ज्ञान को ब्रह्मा ऋषि को दिया और उनसे ही वेद ज्ञान के पढ़ने, सुनने और सुनाने सहित अध्ययन अध्यापन की परंपरा आरंभ हुई थी। आज भी हम वेदाचार्यों, व्याकरणाचार्यों सहित वेद भाष्य आदि को पढ़कर वेद ज्ञान को प्राप्त होते हैं। सृष्टि की आदि में हमारे सभी ऋषि मुनियों व इतर मनुष्यों की बौद्धिक क्षमताएँ आज के मनुष्य से कहीं अधिक थीं। उनकी स्मरण शक्ति, ज्ञान के संग्रह करने की क्षमता भी आज के तुलना में अधिक थी। अतः वेद ज्ञानवान व ऋषियों के पढ़ाने से वह अल्प समय में विज और ज्ञानी बन गए थे।
वेदों में ईश्वर, जीव, प्रकृति, अन्य विषयों सहित सभी सत्य विद्याओं का ज्ञान था। उसे ऋषियों ने इतर स्त्री पुरुषों को आत्मसात कराया और ईश्वर ने वेदों में बताया कि मनुष्य जन्म हमारे कर्मों और कर्मों के आधार पर निर्मित प्रारब्ध के कारण होता है। कोई मनुष्य कितना भी ज्ञानी और बलवान हो, वह पूर्ण सुखी नहीं हो सकता। माता के गर्भकाल में अनेक प्रकार के दुख जीव को होते हैं। जन्म लेने और मृत्यु के समय भी दुख होता है। जीवन काल में भी नाना प्रकार के अधिदैविक, अधिभौतिक, आध्यात्मिक व कर्मफल और प्रारब्ध के दुख आते जाते हैं। अतः मनुष्य को सभी दुखों से मुक्त होने का उपाय ढूंढना चाहिए। वेदों ने इसका उपाय भी बताया है। यह उपाय है वेदों में निर्दिष्ट ईश्वर व आत्मा आदि के सत्य स्वरूप को जानकर ईश्वर की उपासना करना, वायु व जल आदि की शुद्धि के लिए यज्ञ अग्निहोत्र करना, अपना आचरण सत्य पर स्थिर करना। ऐसा करने से ही मनुष्य मोक्ष को प्राप्त होकर जन्म मरण के बंधनों से मुक्त हो सकता है। हमारे आदिकालीन पूर्वज इसी जीवन पद्धति को अपनाते थे। इन संस्कारों से निर्मित मनुष्य श्रेष्ठ गुणों और आदर्श चरित्र वाले होते थे। इसी कारण हमारे देश में उच्च चरित्रवान आदर्श ऋषि मुनि और महापुरुष उत्पन्न होते थे। अतीत व वर्तमान में जिन लोगों ने वेदों और वैदिक साहित्य का गहन अध्ययन और मनन नहीं किया है, वह प्राचीन परिस्थितियों व उच्च वैदिक जीवन शैली का अनुमान नहीं कर सकते। इसके लिए तो मत मतांतरों के आचार्यों और अनुयायियों, आधुनिक नास्तिक और अन्य सभी लोगों को अपने पूर्वाग्रहों का त्याग करके अपने मन और हृदय को निर्मल करके सच्चे और पवित्र भावों से वेदों व वैदिक साहित्य का अध्ययन करना होगा। इसी वैदिक धर्म और संस्कृति में जन्म लेकर वेदों का अध्ययन करने के बाद वेदों की शिक्षाओं को अपने जीवन में धारण करके दशरथ पुत्र राम और वासुदेव के पुत्र देवकी नंदन कृष्ण संसार के महापुरुषों के अग्रगण्य और प्रकाश स्तंभ बने थे। इसके बाद विगत 19वीं शताब्दी में महर्षि दयानंद भी राम और कृष्ण के समान हुए, जिन्होंने उन्होंने विलुप्त और समाप्त हो रही वैदिक धर्म और संस्कृति की रक्षा के साथ ही विलुप्त वेदों का प्रकाश करके उनके सत्य अर्थों से देश और संसार के लोगों का परिचित करवाया। संसार का कोई ग्रंथ वेदों के समान नहीं है। वेदों में ज्ञान, विज्ञान, सत्य विद्याओं का भंडार है एवं मानव के कर्तव्यों धर्म पर प्रकाश डाला गया है। वेदेत्तर मत मतांतरों के सभी ग्रंथ अविद्या, अंधविश्वास, हिंसा, राग द्वेष, पक्षपात व अन्याय आदि के विचारों से युक्त हैं। वेदों में अमानवीय व किसी को हानि पहुँचाने वाली किसी बात का वर्णन नहीं है। वेद तो वसुदेव कुटुंबकम की भावना के साथ सर्वे भवन्तु सुखिना की उदात्त भावनाओं का प्रचार करते हैं। वह मांसाहार के घोर विरोधी हैं। इसे अत्यंत निंदित और अमानवीय कर्म बताते हैं। अहिंसक पशुओं के प्रति भी प्रेम और स्नेह का व्यवहार करने की प्रेरणा करते हैं। गाय को उन्होंने माता का स्थान देने के साथ उसे पूज्य माना है।
गाय का दूध सभी पशुओं से श्रेष्ठ है। गाय की सेवा करने से मनुष्य को अक्षय सुख की प्राप्ति होती है। वेदानुयायी गो सेवक का पुनर्जन्म श्रेष्ठ माता पिता और सुखद परिस्थितियों में होता है। जो ऐसा नहीं करते वह किसी भी मत के अनुयायी क्यों ना हो, तर्क और युक्तियों से उन सब का पुनर्जन्म होता है और वह पशुओं, हिंसा एवं मांसाहार आदि कार्यों के कारण निकृष्ट योनियों में जन्म लेकर अपने अनिष्ट कर्मों का घोर फल भोगते हैं। वैदिक धर्म एवं संस्कृति का अध्ययन करने से सबसे सरल और महत्वपूर्ण साधन सत्यार्थ प्रकाश, ऋग्वेद भाष्य भूमिका सहित संस्कार विधि एवं आर्य विनय आदि ग्रंथों का अध्ययन करना है। इसके साथ ही उपनिषद, दर्शन, विशुद्ध मनुस्मृति सहित ऋषि दयानंद आर्य विद्वानों के वेद भाष्यों के अध्ययन से भी वैदिक धर्म और वैदिक संस्कृति को जाना जा सकता है। इनका अध्ययन करके विश्व में इन सभी ग्रंथों का प्रचार करके इनके अनुरूप कानून बनाने से ही विश्व में मानव का, मानवता का उद्धार होना संभव प्रतीत होता है। इसका अन्य कोई उपाय नहीं है। वैदिक धर्म एवं संस्कृति में उत्पन्न पले बड़े हमारे महापुरुषों राम, कृष्ण, दयानंद आदि सभी ऋषि मुनियों के समान विश्व में कहीं कोई महापुरुष व महात्मा उत्पन्न नहीं हुआ। हमारा कर्तव्य है कि हम सब मनुष्यों को वैदिक धर्म और संस्कृति को अपनाकर अपने और दूसरों के जीवन का कल्याण करना चाहिए। श्रेष्ठ जीवन का निर्माण का एकमात्र उपाय और साधन सत्य सनातन वैदिक धर्म को अपनाना है, जिसका व्याख्यान और स्वरूप सत्यार्थ प्रकाश आदि ग्रंथों में महर्षि दयानंद सरस्वती ने प्रस्तुत किया है और जिसका में, जिसका वर्तमान में विश्व स्तर पर आर्य समाज प्रचार प्रसार करता है। वैदिक धर्म को अपनाकर हम अविद्या से दूर होकर सत्य ज्ञान से विहित हो सकते हैं। एक दीपक बनकर समाज के अज्ञान अंधकार को दूर करके हम लोगों के जीवनों में सत्य ज्ञान का प्रकाश कर सकते हैं। आइए सत्य के ग्रहण, असत्य के त्याग का व्रत लें। सत्य वैदिक धर्म को अपनाएं, उसका आत्मना आचरण करें, असत्य व अविद्या को स्वयं से दूर करें। ऐसा करके ही सृष्टि के श्रेष्ठ आदिकालीन वैदिक धर्म की रक्षा हो सकेगी। ओम। अन्य इस तरह के वैदिक लेखों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।